हेलो एवरीवन देखिए exercise 8.2 में question number first का third part करते हैं देखो इसमें क्या क्या क्याता है course 45 degree upon my secant 30 plus cosecant 30 ठीक है तो इनकी अगर values पते हैं तो हम इसमें इसको सोल कर सकते हैं ठीक है तो मैंने क्या दिया है एक page पर यह लिखती है trigonometric ratios ठीक है ताकि मैं जो भी values put करो तो आपको यहां से दिखाता हूँ ताकि आपको बार बार book ना open करने पड़े ठीक है तो देखते हैं देखो cos 45 की value चाहिए मुझे cos 45 की values इसमें देखो cos यह रहा और 45 यह रहा तो 1 by root 2 काई सी values रही है 1 by root 2 cos 45 की value मुझे बार चल गई कितनी है 1 by root 2 तो यहां लिख देता हूँ मैं 1 upon में root 2 upon में upon में क्या है फिर secant 30 secant 30 देखो यहां पर secant यह रहा और 30 कितना है यह 2 by root 3 तो secant 30 की value 30 के नीचे देखना है secant को 2 by root 3 तो 2 by root 3 तो मैं यहां लिख देता हूँ इसको 2 by root 3 plus cosecant 30 cosecant 30 देखो cosecant यह रहा 30 degree यह तो cosecant 30 कितना है हमारे बास 2 clear इतनी बास cosecant 30 की value कितनी है 2 तो यह value हम यहां फूट कर देते हैं simple इतनी बास यह नहीं बताओ ठीक है अब तो कुछ नहीं है अब तो बिल्कुल आपका जो mathematics अच्छा है तो आप यह question बढ़े आराम से आगे कर सबते हो बस values बास चलगी अब कुछ भी नहीं है solve भी करना है इसको ठीक है देखो मैं बताता हूँ कैसे solve करेंगे इसको देखो यह 1 by root 2 है उपर 1 by root 2 upon में नीचे देखो यह value है 2 by root 3 plus 2 इसमें LCM ले LCM लेते हैं हम तो क्या आएगा root 3 LCM और root 3 LCM आगया तो यह divide होगा तो 1 1 into 2 2 plus यहाँ नीचे 1 महा लेते हैं 1 और यह divide करेंगे तो root 3 आएगा root 3 multiply by 2 2 root 3 यह आगया ठीक है अब मैंने आपको बताया हुआ है यह चीज को हम solve कैसे करते हैं जब भी इस तरह है upon में हो तो यह value values क LCM लेकर आते हैं root 3 यहाँ और यह वली वली यहाँ नीचे रहाती है 2 plus 2 root 3 यहाद है कुछ जैसे 1 by 4 अकॉन में यह पूरे के अकॉन में 2 by 3 है तो मैं हम इसको कैसे लिखेंगे 1 by 4 multiply by 3 यह 3 उपर चल जाता है और 2 नीचे जाता है इस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ यह ठीक है समझ रहो यह जी यह देखो जैसे 1 by 4 अपॉन में 2 by 3 था ना तो 1 by 4 और यह 3 उपर चल जा गया और यह 2 यह रहा इस वी किसमें अगर हम यहाँ से देखें इसको root 3 अकॉन में root 2 इस 2 के साथ multiply हो रहा है क्योंकि यह देखो यह ऐसे bracket में है ऐसे मान के चलो ठीक है ना root 2 2 से multiply होगा तो क्या आएगा root 3 से multiply करेंगे तो root वाली value root वाली value से multiply होगी तो root 2 into root 3 root 6 और 2 as it is इस तरीके से लिखा है ठीक है simple अब देखो यहां से क्या करेंगे हम root 3 upon में यहां से मैं 2, ले लेता हूँ 2, दो क्या बचाएगा root 2 plus root 6 ऐसे आदा आएगा आप क्या करना है इसमें rationalize कर दो इसको, rationalize कैसे देखो root 3 upon में 2 root 2 plus root 6 जब भी rationalize करते हैं इस वाली value उसको करेंगे हम दो बार यहां लिखेंगे root 2 और sin change दाएगा, minus में root 6 और नीचे भी ऐसे root 2 minus root 6 इस तरीके से करेंगे, rationalize ठीक है, समझे रहो, यह वाली value जो नीचे होगी, इसको यहां लिख देंगे, और कैसे जो plus वाली टामर्स को minus में लिख देंगे इस तरीके से हमने लिख दिया, अब देखो ज़रा, यहां से, यह वाली values तो simply multiply हो रही है अंदर, ठीक है न, तो यह ऐसे आ गई, मतलब root 3 multiply by होगा, यह root 2 minus root 6 से upon में, अब यह वाली values देखो ज़रा, यहां पर यह a plus b और a minus b बन गया, ठीक है, और a plus b और a minus b क्या होता है, आपके बास, a square minus b square होता है, ठीक है, तो यह formula लगया है, हमाँ पर देखो कैसे, 2, और इसमें रूट 2, रूट 2 का स्केर, माइनस, और यह पूरा ऐसे चल रहा है, ठीक है, माइनस, बी का स्केर, अब देखो, इतनी बात तो समझ में आ गई आपको, अब और सिंपल हो गया देखो, अब क्या करेंगे, इसमें, मल्टिप्लाई कर दो, रूट 3 को रूट 2 से करेंगे मल्टिप्लाई, रूट 2 से 6 हो जाएगा, माइनस, यह 3 है और यह 6 है, रूट में, तो माइनस में कितना जाएगा है, रूट में 18, 6, 3 से 18, clear, अकॉन में, यहां से देखो ज़रा कितनी बात जाएगे, 2, रूट 2 का स्केर कितना होता है, 2, स्केर से रूट कर जाता है, माइन रूट 18 को मैं कैसे लिख सकता हूँ, रूट 18 को अगर करेंगे, 2, 9, 3, 3, 3, ठीक है न, यह पता है न आपको, जब भी स्केर रूट में करते हैं, यह क्या हो गया, पेर बन गया, एक पेर बन गया, तो मैं इसको सिंगल टम में बहा ले सकता हूँ, रूट से, और यह सिंगल अगया आपके बास, माइनस का 4, clear, तो यह आगया आपके बास, रूट 6, माइनस, 3, रूट 2, अपॉन में, कितना आगया है, माइनस का 8, कितना आया, माइनस का 8, ठीक है, अब देको, इसको solve कैसे करेंगे, यह माइनस आ रहा नीचे, ठीक है, इसको और आगया, अगर हम further solve क कैसे करेंगे, अगर मैं यहां से माइनस कमन ले लूँ, माइनस कमन ले लिया हमने, ठीक है, माइनस जब कमन ले लेंगे बाहर, तो यह वाली term plus की बन जाएगी और यह minus की, यह तो पता है ना, आपको, कैसे होता है, कोई भी term minus की वाज़े से क्या होता है, जैसे अगर मैं minus माइनस अगर मैं बाहर लूँ, तो यह terms चेंज हो रहेंगी, यह minus का root 6 बन जाएगा, प्लस वाला था, और यह minus का 3 root 2 क्या बन जाएगा, प्लस का 3 root 2 बन जाएगा, upon में minus 8, minus से minus cancel, तो इसको देखो, मैं कैसे लिख सकता हूँ, देखो, 3 root 2 plus कहता है, तो मैं पहले इसको लि ठीक है, ओके, थेंक्यू